हेलो गाइज, आपका हमारे YouTube channel Technical Sweta में स्वागत है। Guys aaj ke is video में हम yono sbi ka username forgot करना सीखेंगे। Guys agar aap janna chahte hain ki yono sbi ka username bhul jane par kya karen ya phir yono sbi ka username kaise pata kare to aaj ka ye video aapke liye kafi helpful hoga. तो Guys जब आप yono sbi का एप्लीकेशन ओपन करते हैं और एप्लीकेशन ओपन करने के बाद जब आप yono sbi में लॉगिन होना चाहते हैं तो यहाँ पर आप एम पिन के थ्रू yono sbi में लॉगिन हो सकते हैं या फिर यहाँ पर आप यूज़र नेम और पासवर्ड के थ्रू भी इस एप्लीकेशन में लॉगिन हो सकते हैं। तो Guys अगर आपको yono sbi का पासवर्ड याद है और यूज़र नेम याद नहीं है और आप यूज़र नेम पता करना चाहते हैं कि आपका yono sbi का यूज़र नेम क्या है तो आप इस video को एंड तक ज़रूर देखें। तो Guys yono sbi का यूज़र नेम पता करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल से कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है। तो Guys यहाँ पर हम क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेते हैं। ब्राउज़र ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है online SBI। Online SBI type करने के बाद इसे आपको सर्च कर देना है। करने के बाद आपको क्रोम को डेस्कटॉप साइड में कर लेना है। डेस्कटॉप साइड में करने के लिए यहाँ पर आपको राइट साइड में सबसे ऊपर में थ्री डॉट दिखाई पड़ेंगे या फिर एक एरो का निशान दिखाई पड़ेंगे। तो Guys इस पर आपको क्लिक कर देना है और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका एक ऑप्शन है डेस्कटॉप साइट का। तो Guys यहाँ पर आपको डेस्कटॉप साइट के बॉक्स को टिक कर देना है। जैसे आप डेस्कटॉप साइट के इस बॉक्स को टिक करेंगे यहाँ पर आपका क्रोम ब्राउज़र डेस्कटॉप साइट में हो जाएगा। तो Guys यहाँ पर हम ऑनलाइन sbi search कर लिए हैं और ऑनलाइन sbi search करने के बाद यहाँ पर जो आपका SBI का एक साइट है W W dot online S B I dot S B I. तो Guys इस पर हम क्लिक कर लेते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो Guys यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपका एक ऑप्शन है पर्सनल बैंकिंग और पर्सनल बैंकिंग के नीचे यहाँ पर आपका एक लॉगिन का ऑप्शन है। तो Guys यहाँ पर आपको लॉगिन में क्लिक कर देना है। जैसे आप लॉगिन में क्लिक कीजिएगा आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो Guys यहाँ पर आपका एक ऑप्शन है कंटिन्यू टू लॉगिन। तो यहाँ पर आपको कंटिन्यू टू लॉगिन में क्लिक कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू टू लॉगिन में क्लिक कीजिएगा आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो Guys यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपका साइड में एक लिखा हुआ है फॉरगॉट यूज़र नेम या फिर लॉगिन पासवर्ड। तो Guys यहाँ पर मेरा ये जो फॉरगॉट यूज़र नेम का ऑप्शन आ रहा है ये मेरा साइड में आ रहा है। हो सकता है कि आप जब करेंगे तो ये फॉरगॉट यूज़र नेम का ऑप्शन सबसे नीचे भी आएगा। तो यहाँ पर आपको देख लेना है कि फॉरगॉट यूज़र नेम का ऑप्शन कहाँ पर दिया हुआ है और इस पर आपको टच कर देना है।
फॉरगॉट यूज़र नेम में टच करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपका लिखा हुआ है फॉरगॉट माय लॉगिन पासवर्ड। तो गाइज इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक कीजिएगा यहाँ पर आपको चार ऑप्शंस दिखाई पड़ेंगे। तो गाइज यहाँ पर आपका एक ऑप्शन है फॉरगॉट यूज़र नेम का। तो गाइज यहाँ पर आपको फॉरगॉट यूज़र नेम को सिलेक्ट कर लेना है। फॉरगॉट यूज़र नेम को सिलेक्ट करने के बाद गाइज यहाँ पर आपका एक ऑप्शन है नेक्स्ट का। तो गाइज यहाँ पर आपको नेक्स्ट में क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट में क्लिक कीजिएगा आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो गाइज यहाँ पर आपका पहला ऑप्शन है सी I F number. तो गाइज अब आपका बैंक अकाउंट का जो सी I F number है वह सी I F number यहाँ पर आपको इंटर कर देना है। तो गाइज ये सी I F number आपको कहाँ मिलेगा ना, जब आप अपना अकाउंट क्रिएट करवाए थे, जब आप अपना बैंक अकाउंट खोले थे तो उस टाइम आपको एक पासबुक मिला था, तो आपको पासबुक में ही सी I F number मिलेगा। तो गाइज यहाँ पर आपको अपना सी I F number देख लेना है और यहाँ पर आपको वह नंबर डाल देना है। तो C I F number enter करने के बाद यहाँ पर आपका एक ऑप्शन है कंट्री का। तो गाइज यहाँ पर आपको अपना कंट्री सिलेक्ट कर लेना है। कंट्री सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपका एक ऑप्शन है रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर का। तो गाइज अब आपके बैंक अकाउंट में कौन सा मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है वो मोबाइल नंबर यहाँ पर आपको इंटर कर देना है। मोबाइल नंबर इंटर करने के बाद यहाँ पर आपका नीचे कैप्चा फिल करने का ऑप्शन है। तो गाइज यहाँ पर बॉक्स में जो कुछ भी लिखा हुआ है वह यहाँ पर आपको वहीं टाइप करके लिख देना है। यहाँ पर अगर आपका कैपिटल में दिया हुआ रहेगा तो यहाँ पर आपको कैपिटल में लिख देना है। अगर आपका स्मॉल लेटर में रहेगा तो यहाँ पर आपको स्मॉल लेटर में लिख देना है। तो गाइज यहाँ पर मेरा जो कैप्चा है वह है nine F eight five C. तो गाइज आप जब करेंगे तो यहाँ पर आपका कैप्चा जो है दूसरा कुछ रहेगा। तो यहाँ पर आपके बॉक्स में जो भी कैप्चा दिया हुआ रहेगा वहीं यहाँ पर आपको टाइप कर देना है। सारा डिटेल्स इंटर करने के बाद यहाँ पर आपका एक ऑप्शन है सबमिट का। तो गाइज यहाँ पर आपको सबमिट में क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट में क्लिक कीजिएगा आपके बैंक अकाउंट में जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उस मोबाइल नंबर में आपका एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। तो गाइज वह ओटीपी यहाँ पर आपको इंटर कर लेना है। इंटर करने के बाद यहाँ पर आपका एक ऑप्शन है कंफर्म का। तो गाइज यहाँ पर आपको कंफर्म में क्लिक कर देना है। जैसे आप कंफर्म में क्लिक कीजिएगा यहाँ पर आपको अपना यूजर नेम दिखाई पड़ेंगे और आपका जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस मोबाइल नंबर में भी आपका यूजर नेम सेंड किया जाएगा। तो गाइज यहाँ पर आपको देख लेना है कि आपका यूजर नेम क्या है। तो गाइज इस तरह से आप बहुत ही आसानी से YOno Sbi का यूजर नेम पता कर सकते हैं। तो गाइज I hope ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। तो इसी तरह के हेल्पफुल वीडियोज पाने के लिए इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि आपके दोस्तों को भी इस वीडियो का जानकारी मिल सके।